तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर। दोस्तों, किसी भी फोन में लिखने की स्टाइल को चेंज कैसे करते हैं, आप देख सकते हैं यहां पर अलग-अलग फॉन्ट में मैंने यहां पर टाइपिंग की है। आप किसी भी फोन में इस तरह से stylish font में चैटिंग कर सकते हैं, Whatsapp पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, कहीं पर भी। आप देख सकते हैं आपको कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं करना है, जो आपका डिफॉल्ट कीबोर्ड है उसके अंदर ही फाउंड स्टाइल चेंज हो जाएगी। एक क्लिक में आप अलग-अलग फाउंड स्टाइल यहाँ पर चेंज कर सकते हैं और जो फाउंड आप सेलेक्ट करेंगे उसी फाउंड में यहाँ पर टाइपिंग होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही कमाल का कीबोर्ड हो दोस्तों। अगर आप इस तरह से चैटिंग करेंगे तो सामने वाला बंदा भी आपसे इंप्रेस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप दोबारा से नॉर्मल चैटिंग करना चाहते हैं नॉर्मल फाउंड में, तो वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं ये कीबोर्ड आप अपने mobile में सेट कैसे करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको ये वाला कीबोर्ड डाउनलोड कर लेना है। इसका डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहां से आप इस app को डाउनलोड कर सकते हैं। app को ओपन करने के बाद इस तरह से पेज आपके सामने आ जाएगा। एक ही बार इस app में आपको सेटिंग करना है, उसके बाद आपका जो कीबोर्ड है वो चेंज हो जाएगा। अलग-अलग फाउंड स्टाइल में आप चैटिंग कर पाएंगे। इस app को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद अगर कोई एड शो होती है तो एड को आपको ऊपर से कट कर देना है इस तरह से। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक कीबोर्ड का आइकॉन दिखाई देगा, आपको कीबोर्ड पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके फोन में जितने भी कीबोर्ड होंगे वो आ जाएंगे और जो नया कीबोर्ड हमने डाउनलोड किया है वो भी यहां पर दिखाई दे रहा है, आई फाउंड्स। तो यहां पर सेटिंग को ऑन करना है, इस कीबोर्ड को एक्टिवेट करना है, सेटिंग ऑन हो जाएगी। इसके बाद यहां से बैक आना है, कुछ टाइम पेज लोड होगा। इसके बाद अगर कोई एड शो होती है तो एड को आपको कट कर देना है यहां से ऊपर से, ठीक है। इसके बाद अगर एड शो होती है तो एड को कट कर देना है, नीचे आपको स्टार्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे में आपको यहां पर जो हमने कीबोर्ड डाउनलोड किया है आई फाउंड, उसे यहां पर सेट कर देना है। सेट करने के बाद आपका कीबोर्ड चेंज हो जाएगा। अब app को बंद कर देना है, app का कोई भी काम नहीं। अब आप आ गए हैं यहाँ पर Whatsapp में, तो आप देख सकते हैं कीबोर्ड यहाँ पर हमारा चेंज हो चुका है। यहाँ पर आ जाते हैं हम फाउंड स्टाइल में, तो आप देखेंगे यहाँ पर फाउंड स्टाइल चेंज हो चुकी है। अगर आपको नॉर्मल फाउंड में टाइपिंग करना है तो आपको यहाँ पर स्टार्ट में आ जाना है। यहाँ पर आप फाउंड पर सेट करेंगे तो यहाँ पर आप नॉर्मल टाइपिंग कर पाएंगे। यहाँ पर आपको अलग-अलग सिंबल भी देखने के लिए मिलेंगे जिन्हें आप यहाँ पर अपनी चैटिंग में यूज कर सकते हैं। अगर आपको दोबारा अपना ही कीबोर्ड सेट करना है जी बोर्ड वाला, तो आपको यहाँ पर एक गोल आइकॉन दिखाई देगा, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है तो यहाँ पर सेटिंग निकल कर आ जाएगी। आपको इसे जी बोर्ड पर सेट कर देना है तो पहले वाला आपका कीबोर्ड आ जाएगा। अब दोबारा से आपको stylish font में चैटिंग करना है तो आपको यहाँ पर स्पेस बटन में एक सेकंड के लिए दबाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको आई फाउंड दिखाई देगा, इसे आपको सेट कर देना है तो आपका जो कीबोर्ड है वो चेंज हो जाएगा। तो अगर दोस्तों आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए।